अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Ali from MASTECH. दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग ओप्पो के नए बजट रेंज फोन की, Oppo A11K, जिसकी रिटेल प्राइस पाकिस्तानी मार्केट में उन्नीस हज़ार रखी गई है और ओप्पो की ऑफलाइन मार्केट में काफ़ी ग्रिप है। मतलब आपको आफ्टर सेल रीसेलिंग भी अच्छी देखने को मिल जाती है और मार्केट में डिस्काउंट भी मिलता है। मतलब ये फ़ोन आपको कुछ साढ़े सत्रह अठारह हज़ार की रेंज में पाकिस्तानी मार्केट में देखने को मिल जाएगा। पहले की निस्बत Oppo A1K से यहाँ काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की गई है। फिंगरप्रिंट सेंसर डाल दिया गया है और एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर डाला गया है जो कि हीलियो पी थर्टी फाइव है। और वो लोग ज़रूर कंसीडर कर सकते हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ कॉलिंग करनी है या ओप्पो के फ़ोन का वो यूज़र है और उसका एक्सपीरियंस अच्छा है, वो ज़रूर इसको फोकस कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में देखते हैं कि बॉक्स में क्या कंटेंट है और First Look कैसी निकल कर आती है Oppo A11K की, क्योंकि नया कलर भी मेरे पास आया है। तो ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, ये है Oppo A11K का बॉक्स और ओप्पो भाई अब बॉक्स पर भी डिज़ाइन काफ़ी खूबसूरत से प्रोवाइड कर रहा है। आपको दो जी बी का रैम मिलता है, बत्तीस जी बी का रोम मिल जाता है, ओप्पो की ब्रांडिंग है और यहाँ वही आई सी सी वाले आपको लोगो मिल रहे हैं। पर रियर साइड पर कुछ की स्पेसिफिकेशन को मेंशन किया गया है, जहाँ आपको एक H D plus water drop screen मिल रही है, ए आई क्वाड कैमरा सेटअप को रखा गया है, फिंगरप्रिंट सेंसर की आइकन को मेंशन किया गया है और ए आई फेस अनलॉक भी आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है। बयालीस सौ तीस एम एच की बैटरी है और जिस कलर की मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ Flowing Silver कलर है। बाकी रैम और रोम के वेरिएंट में मैं आपको बता चुका हूँ। Design by Oppo S M L in China को मेंशन किया गया है। अब बॉक्स को ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करते, रैपर कट कर लेते हैं और भाई ने नया कटर ले लिया है, भाई फाइनली नया कटर ले लिया है। अभी मेहरबानी है बाकी बंदों की जिन्होंने कटर दिलवा दिया। तो यहाँ बॉक्स को करते हैं ओपन। तो यहाँ रैपर को कट करने के बाद बड़ी मैट फिनिशिंग में बॉक्स रखा गया है और इसको ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले ऊपर एज यूजुअली एक लिड मिलती है, जिसमें एक्सपेक्ट यही कर सकता हूँ कि भाई कोई सिलिकॉन केस वगैरह होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक सिलिकॉन केस रखा गया है जो कि इस शेप में निकल कर आता है और बाकी आपको कुछ मैनुअल गाइड्स और वारंटी कार्ड टाइप की चीज़ स्टफ मिल रहा होता है। और यहाँ आपको मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल जो कि इस शेप में रखा गया है। और उसके बाद हमें मिल जाती है डिवाइस, जहां वही की स्पेसिफिकेशन को मेंशन किया गया है जो कि हमें रियर साइड पर भी देखने को मिली। Oppo A11K को और फ्रॉस्टेड पेपर में लिपटा हुआ है। इसको हम ओपन करते हैं और इसको रखते हैं हम साइड पर, बाद में इसके ओवरव्यू की बात करेंगे। फ़ोन ज़रा खूबसूरत सा देखने को मिल रहा है, कलर खूबसूरत सा देखने को मिल रहा है। इस तरह से पैकिंग रखी गई है ताकि स्क्रैचेस ना मिले। बाकी आपको ओप्पो के अब बजट रेंज के फ़ोन में हैंड्स फ्री तो देखने को नहीं मिलती। चार्जर को चेक कर लेते हैं तो टू पिन चार्जर ब्रिक है और चार्जर वोट की बात की जाए तो फाइव what to ampere वाला चार्जर मिलता है। एक दस वाट का आपको चार्जर देखने को मिल रहा है। कनेक्टिविटी को चेक करते हैं तो भाई यहाँ पर माइक्रो यूएसबी को ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर रखी गई है एक माइक्रो यूएसबी की केबल। अब यहाँ थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत ज़रूर है, बट एक बजट रेंज का फ़ोन है, ज़्यादा क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहूँगा। बाकी बॉक्स में कोई कंटेंट नहीं है। फ़ोन को ले आते हैं सामने। तो सबसे पहले बात की जाए कुछ डिस्प्ले की, तो यहाँ पर एक प्री अप्लाइड प्रोटेक्टर आपको ओप्पो के फ़ोन में वैसे भी देखने को मिल जाता है। ड्यू ड्रॉप नॉच डिस्प्ले है, ऊपर की साइड पर एक स्पीकर ग्रिल रखी गई है। अब रियर की बात की जाए तो भाई बहुत खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाया गया है, जहां आपको एक ये टेक्सचर देखने को मिल रहा है जो कि इस फ़ोन की खूबसूरती के हिसाब से अगर देखा जाए तो ठीक बनाता है। ओप्पो का लोगो है, राउंड शेप में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल रहा है, डुअल कैमरा सेटअप और एक लाइट लगाई गई है। अब इसी तरह की शेप हमने कुछ ए फाइव एस में भी देखी है, तो यहाँ वही तकरीबन साइज़ भी रखा गया है। एक ही फ्रेम में बना हुआ फ़ोन है, ऑन ऑफ की इस साइड पर लगाई गई है और वॉल्यूम रॉकर की इसके साथ एक सिम ट्रे है और डेडिकेटेड स्लॉट तो ऑब्वियसली बात है कि आपको अब तकरीबन सारे ही मिड रेंज और बजट रेंज के फ़ोन में मिल जाती है। यहाँ आपको एक डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाती है, दो सिम्स के साथ आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। स्पीकर ग्रिल, माइक्रो यूएसबी की कनेक्टिविटी, दो माइक रखे गए हैं, मतलब माइक क्वालिटी थोड़ी सी बेटर होगी इस फोन के अंदर। और वहीं आपको एक थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक देखने को मिल जाता है जो कि बड़े बड़े फ्लैगशिप फोन में नहीं मिलता, तो ये अच्छी बात है। फ़ोन को मैं एक्टिवेट करता हूँ, बात करते हैं कुछ इंटरनल्स की। और बिल्कुल सेम लाइक ओप्पो ए फाइव एस मुझे स्पेसिफिकेशन मिलती जुलती लग रही है। बस यहाँ पर आपको एक दो जी बी बत्तीस जी बी का वेरिएंट मिलता है जिसकी रिटेल प्राइस आपको उन्नीस हज़ार है और ऑफलाइन मार्केट में कुछ साढ़े सत्रह अठारह हज़ार के राउंड अबाउट ये फ़ोन आपको देखने को मिल जाता है। तो फ़ोन को मैं एक्टिवेट करता हूँ, फिर बाकी बात, बाकी बात करते हैं कैमरा स्पेसिफिकेशन और प्रोसेसर की। ओके जी दोस्तों, Oppo A11K को मैं एक्टिवेट कर चुका हूँ। यहाँ डिस्प्ले की बात की जाए तो एक नाइनटीन इंटू नाइन का एस्पेक्ट रेशो, अब जो ट्वेंटी इंटू एच टू नाइन के रेशो आते हैं वो थोड़े से लंबे फ़ोन होते हैं, तो यहाँ पर आपको चौड़ा डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। एक सेवन ट्वेंटी पी के पिक्सल्स है और ओप्पो ने भाई थोड़ी सी थीम्स को भी इंप्रूव किया है। यहाँ कलर्स आपको थोड़े से बैलेंस ही देखने को मिल रहे होंगे। ब्राइटनेस लेवल भी ठीक रखा गया है। यहाँ पर फर्स्ट इंप्रेशन की अगर बात की जाए तो आपको ज़रा ब्राइटर डिस्प्ले मिल रहा है, बल्कि सेवन ट्वेंटी पी से हम ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। और वहीं पर आपको बिल्कुल साइड पर बेजल्स कम मिल रहे हैं, हालांकि एंट्री लेवल का फ़ोन है। चिन ज़रूर इस फ़ोन में रखा गया है, लेकिन पहले की निस्बत थोड़ी सी डिस्प्ले में स्मूथनेस भी मुझे फील हो रही है। अब ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है भाई, आप भी जब लेंगे तब आपको अंदाज़ा हो जाएगा। एक अच्छी बात यह है कि आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिल जाती है इस फोन के अंदर और फोर फिफ्टी का ब्राइटनेस निट्स रखा गया है और एटी टू परसेंट का स्क्रीन इनटू बॉडी रेशो रखा गया है, टू सेवेंटी का आपको पी पी आई देखने को मिल रहा है। और मैं अब यहाँ कहूँगा कि थोड़ा सा ओप्पो कोशिश कर रहा है, लेकिन still Oppo has to be serious. आपको बजट रेंज के अंदर भी कुछ अच्छी डिवाइसेस, मतलब इससे भी अच्छी डिवाइसेस आपको प्रोवाइड करनी होगी। नो डाउट अच्छा मूव है, लेकिन ओवरऑल अभी मजीद इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। वहीं अगर बात की जाए इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की, अब इस फ़ोन के अंदर आपको मीडियाटेक का हीलियो पी थर्टी फाइव देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर बुरा नहीं कहूँगा, एटलीस्ट हीलियो पी ट्वेंटी टू से आपको थोड़ी सी बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। एक two point three octa core processor है, पावर we are रोग एट थ्री टू जीरो का जी पी यू रखा गया है। कलर ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन 6.1.2 मिल रहा है, तो भाई यहाँ कलर ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन 7 होना चाहिए था और साथ ही एंड्रॉयड 9 रखा गया है, तो यहाँ एंड्रॉयड 10 की भी अपडेट होनी चाहिए थी। अब ये लॉकडाउन की वजह से शायद जो डिवाइसेस पाइपलाइन में थी वो ओप्पो जो है वो अब लॉन्च कर रहा है और ये बड़े थोड़े टेनोर के लिए मार्केट में आपको देखने को मिलेंगी। टू जी का रैम है, थर्टी टू जी बी का रोम है, डेडिकेटेड आप यहाँ पर मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। वहीं कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात की जाए, अब रियर पर डुअल कैमरा सेटअप है, एक मेन सेंसर तेरह मेगापिक्सल का रखा गया है, डेप्थ सेंसर दो मेगापिक्सल का रखा गया है, जो कि बिल्कुल ओप्पो का वैसे ही काम करता हुआ नजर आएगा जैसा कि हमें ए फाइव एस वगैरह में देखने को मिला। और वहीं फ्रंट कैमरा की बात की जाए तो एक पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर है। अब यहाँ भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, लेकिन ओवरऑल अगर अठारह बीस हज़ार रुपये की रेंज में देखा जाए तो आज से कुछ अर्सा पहले हमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी नहीं मिलता था और एक हमें क्वाड कोर प्रोसेसर मिलते थे, तो एटलीस्ट ओप्पो की तरफ से एक अच्छा साइन है। लेकिन ओवरऑल अभी स्टिल जो कंपटीशन कंपटीटर्स हैं उनको भी ओप्पो को मॉनिटर करना चाहिए और मज़ीद इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। वहीं अगर बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की तो वो आपको बिल्कुल ओप्पो का तो हमेशा से फास्ट देखने को मिलता है, तो यहाँ पर काफ़ी क्विक लगाया गया है और फेस अनलॉक भी आपको फास्ट देखने को मिल जाता है। बाकी वेट की बात की जाए तो एक बड़ा लाइट वेट फ़ोन है, 165 ग्राम का वेट रखा गया है, बयालीस सौ तीस एम एच की बैटरी है, 10 वाट की आपको आउट ऑफ द बॉक्स एक चार्जिंग देखने को मिल रही है। अब अपने ओपिनियन की बात करूं तो यार बिल्कुल ए फाइव एस वाली फील आ रही है। हाँ, कलर बहुत खूबसूरत बनाया गया है, लुक बहुत खूबसूरत बनाई गई है, एक डिफरेंट बनाया गया और उन्हीं लोगों को फोकस किया गया है नॉर्मली जो कि 18 से 20 हज़ार में सिर्फ ओप्पो का डिवाइस लेना चाहते हैं, जिनको स्पेसिफिकेशन से कोई मतलब नहीं है, उनको ये मतलब है कि भाई ओप्पो का फ़ोन जो है हमारे पास पुराना एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, काफ़ी लॉन्ग लाइफ चलते रहे हैं और रीसेल भी बेहतर देखने को मिल जाती है। और जिन्होंने लीज पे भी लेना हो तो वो भी ऑब्वियसली बात है कि ओप्पो या वीवो वाले जैसे ब्रांड की तरफ जाते हैं। अब मुझे पर्सनल ओपिनियन में मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा है, पहले की निस्बत इंप्रूवमेंट है, हीलियो पी थर्टी फाइव की परफॉर्मेंस इतनी भी बुरी नहीं है। अब आपको कैसा लगा ओप्पो A11K और आप ओप्पो की ये इंप्रूवमेंट आहिस्ता आहिस्ता जो कर रहा है ये कैसी लग रही है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। बाकी आपको इसमें दो कलर देखने को मिल जाएंगे, एक ये सिल्वर कलर और एक डीप ब्लू कलर होगा, बट सिल्वर कलर काफ़ी खूबसूरत देखने को मिल रहा है। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे नहीं इजाज़त, मैं हूं अली अब्बास MASTECH से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।